अचार बनाना ऐसा लगता है कि बहुत ही कठिन काम है, बहुत ही बड़ा काम है, ऐसा लोगों की सोच है। लेकिन आज मैं आपको अचार बनाने की इतनी मज़ेदार और इतनी शॉर्टकट रेसिपी बताऊंगी कि आपको अचार बनाना चुटकियों का काम लगेगा। तो वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज हम बनाएंगे सर्दियों की मज़ेदार गाजर, मूली, कच्चे पपीते, हरी मिर्चा और अदरक का अचार। तो यहाँ पे हमने सारी सब्जियों को अच्छे से धो लिया है और उसका पानी सुखा दिया है। पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए अचार बनाते वक्त। यहाँ पे हम मिर्ची के ऊपर की डंडी काट दे रहे हैं और उसको बीच में से दो भाग में काट लिया है। अदरक को छील लिया है और उसको इस तरह से मोटे-मोटे पीसेस में काट ले रहे हैं। अदरक मैं इसमें थोड़ा ही यूज़ कर रही हूँ, आपको अगर मन हो तो आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, आप लहसुन भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इस अचार बनाने में। मूली को भी धो के छील लिया और उसके बाद हमने उसका पानी सुखा दिया, उसको ऐसे ऐसे मोटे-मोटे चंक्स में काट ले रहे हैं। गाजर को भी सेम इसी तरह से हम मोटे-मोटे चंक्स में काट ले रहे हैं, ठीक है। और इस अचार में हम डालेंगे कच्चा पपीता। जी हाँ, कच्चा पपीते का अचार बहुत टेस्टी होता है। तो इस रेसिपी में हम कच्चा पपीता भी यूज़ करेंगे। कच्चे पपीते को इस तरह से बीच में से काट लीजिए। तो आधा ही कच्चा पपीता मैं यूज़ कर रही हूँ और जो इसके ऊपर का छिलका है उसको हम हटा देंगे। बीच में से जो बीज वाला पोर्शन था उसको भी हल्का सा काट के निकाल देंगे। और कच्चे पपीते को भी सेम हम गाजर और मूली के शेप में काटेंगे, जैसा कि हमने काटा है। थोड़ा सा मोटा ही रखिएगा और लंबे लंबे पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम आधा ही कच्चा पपीता यूज़ कर रहे हैं। आपको जो भी अचार बना रहे हैं, जिस भी चीज़ का, उसकी मात्रा आप अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सारी सब्जियों को धो के छील के काट लिया है। बस पानी नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। तो गाजर, कच्चा पपीता, अदरक, हरी मिर्च और मूली, ये सब हमने काट लिया है। तो चलिए, ये सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम अचार बनाना शुरू करते हैं। अचार बनाने का काम ना हमेशा हम लोग अपनी दादी नानियों के ज़माने में देखते थे, तो ये एक ट्रेडिशनल रेसिपी है और मेरी कोशिश है कि ये ट्रेडिशनल रेसिपी लुप्त नहीं होनी चाहिए, ख़त्म नहीं होनी चाहिए। हमें इस रेसिपी को ज़िंदा रखना है, तो अचार बनाना सबको सीखना चाहिए। यहाँ पे हमने एक से डेढ़ लीटर पानी एक भगोने में रख दिया है और इसमें हम दो चम्मच वाइट विनेगर डाल दे रहे हैं। तो विनेगर सबके घर में होता है, विनेगर को हमने पानी में अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें डालेंगे गाजर, मूली और कच्चा पपीता, ठीक है ना। गाजर, मूली, कच्चा पपीता डाल देंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए बॉयल होने के लिए रख देंगे। लेकिन हम इसमें हरी मिर्च और अदरक को नहीं डालेंगे, ठीक है ना। हरी मिर्च और अदरक को हम साइड में रख देते हैं क्योंकि हमें इसे बॉयल नहीं करना है।
तो यहाँ पे गैस की फ्लेम मीडियम है, इसमें हमने विनेगर डाला है दो चम्मच और अब हम इसको पानी में सिर्फ दो मिनट के लिए बॉईल करेंगे। अच्छा उबाल आ जाएगा, उसके बाद तुरंत ही हम इसको छान के अलग रख देंगे। ये प्रोसेस करने से क्या होगा कि आपके अचार ना लंबे समय तक चलेंगे, ठीक है ना, वो ख़राब नहीं होंगे। हमें सिर्फ दो से तीन मिनट ही बॉईल करना है। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा हम इसका ढक्कन हटाएंगे और इसको फटाफट एक छन्ने से छान के हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इस तरह से हमने एक भगोना लिया है, उसके ऊपर हमने छन्नी रखी है बड़ी सी और इस तरह से छान के हम इसको इसमें डाल दे रहे हैं। पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अच्छे से छान लीजिएगा, ठीक है। अगर पानी होगा तो अचार आपका अच्छा नहीं बनेगा, ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने सारा जो है गाजर, मूली और कच्चे पपीते को छान लिया है। दोस्तों अगर आप चाहें तो इसी तरह से गोभी भी इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपका मन करे अचार डालने का, गोभी को भी आप डाल के बना सकते हैं इन्हीं सारी चीज़ों के साथ। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको अच्छे से छान लिया है, छन्नी में से सारा जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया है। तुरंत ही हम क्या करेंगे, अब हम इसको पंखे के नीचे सुखाएंगे। अगर आपके घर में धूप आती है तो आप इसको धूप में फैला के अच्छे से कड़क धूप दिखा दीजिए, दो से तीन घंटे की धूप दिखा देंगे तो इसका पानी सूख जाएगा। लेकिन अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो आप इस तरह से सूती कपड़ा बिछाइए और इसको इस तरह से पूरा अच्छी तरीके से फैला दीजिए, एक के ऊपर एक नहीं होना चाहिए, फैला दीजिए और पंखे को फुल पे चला के इसको आप दो से तीन घंटे के लिए पंखे के नीचे रख दीजिए। इससे क्या होगा, इसके ऊपर की जो लेयर है ना जिस पे पानी है वो अच्छे से सूख जाएगी। तो हमें पानी अच्छे से सुखाना है। लगभग तीन से चार घंटे मैंने इसको सुखाया है पंखे के नीचे सूती कपड़े पे फैला के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका पानी बिल्कुल सूख गया है, बल्कि इसकी ऊपर की जो एक लेयर है वो बिल्कुल सूख गई है। तो यहाँ पे अब हम इसमें हाथ नहीं लगाएंगे। तो अचार बनाते वक्त इस बात का ध्यान रखिएगा कि हम जो भी बर्तन यूज़ करते हैं वो बिल्कुल सूखे हुए होने चाहिए, उसमें पानी या मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। और दूसरा, हमें अपने हाथ से टच भी नहीं करना है। अदरक और हरी मिर्च भी देखिए हल्का हल्का सूख गए। जब हम इसे छीलते हैं, काटते हैं तो हल्का सा मॉइस्चर इसके अंदर भी आ जाता है, पानी आ जाता है। लेकिन दो तीन घंटे पहले हमने इसको काट लिया था तो उसका भी पानी जो है, मॉइस्चर है, वो सूख गया है। तो चलिए अब हम मसाला तैयार करते हैं। एक पैन में हम Pili Wali Sarso डालेंगे, चार चम्मच, बड़ी चम्मच है तो चार चम्मच सरसों डाली है, तीन चम्मच हम Moti Wali Sauf डाल देंगे इसमें और एक चम्मच भर के बारीक वाली जो राई होती है ना वो डाल दिया है। वन फोर टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा मेथी दाना डाल देंगे, इसका बड़ा अच्छा स्वाद आता है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा और इन सारे खड़े मसालों को हम लगातार चलाते हुए सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। मतलब कि मसालों में जो मॉइस्चर है ना उसे हमें ख़त्म करना है। मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर मॉइस्चर होगा आपके किसी भी इंग्रेडिएंट में या किसी भी सामान में तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा। हमें सिर्फ इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है। यहाँ पे लगभग एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। इन मसालों में से हल्की हल्की सी खुशबू आने लग गई है। अब हम इसको रोस्ट करना बंद कर देंगे।
और इसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच के करीब अजवाइन। तो अजवाइन को हम लास्ट में डाल रहे हैं क्योंकि हमें अजवाइन को ज़्यादा भूनना नहीं है, ज़्यादा भूनने से उसका स्वाद बदल जाता है। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच के करीब अजवाइन डाल दी है और इन सारे मसालों को ठंडा करके हम मिक्सी जार में डाल के दरदरा पीस लेंगे। तो मसालों को हमने दरदरा पीस लिया है। मसालों को बिल्कुल महीन नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा पीसना है, यानी कि मोटा पीसना है। मसाले हमारे पिस गए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाते हैं। यहाँ पे काली मिर्च है जिसको कि मैं इस तरह से क्रश करके डाल रही हूँ। तो काली मिर्च ज़रूर डालिएगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आधा चम्मच के करीब काली मिर्च डाल दिया है। कलौंजी डाल रही हूँ वन फोर टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा, और इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच भर के। हल्दी से क्या होगा, आपका अचार ख़राब नहीं होगा। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए, जितना आप मिर्च खाना पसंद करते हो। हींग अच्छी क्वालिटी की डाल दीजिए, आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा। नमक हम इसमें दो चम्मच बड़ा भर के डालेंगे। नमक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और आपके अचार को ज़्यादा लंबे समय तक ख़राब होने से बचाएगा। तो यहाँ पे हमारा अचार का मज़ेदार जो मसाला है वो बनके तैयार हो गया। बहुत ही आसान है, देखा आप लोगों ने अचार बनाना कितना आसान है। इस मसाले को अभी हम रखते हैं साइड में। सेम उसी पैन को हम गैस पे चढ़ाते हैं जिसमें कि हमने मसालों को रोस्ट किया था। इसमें हम थ्री फोर्थ कप सरसों का तेल डाल के गरम करेंगे। तो सरसों के तेल में ही अचार अच्छा बनता है। तो यहाँ पे हमने तेल डाल दिया है और तेल को हमें इतना गरम करना है मीडियम फ्लेम पे कि इसमें से धुआं निकलने लगे, यानी कि तेल का जो कच्चापन है हमें उसे ख़त्म करना है। तो तेल अच्छा गर्म हो गया है, गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए और इसमें हम गाजर, मूली, हरी मिर्च, अदरक, कच्चा पपीता और जितनी भी चीज़ें थी वो सारी हम डाल देंगे। हाथ से बिल्कुल टच नहीं करना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। तेल की अच्छी सी लेयर इसके ऊपर लग जाएगी तो आपका अचार जो है लंबे समय तक चलेगा। तेल खूब अच्छे से मिक्स कर दीजिए। पहले हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालते हैं मसाला। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम मसाला डालेंगे, अचार वाला पूरा नहीं डालेंगे। तो थोड़ा सा हमने डाला है और हम उसको अच्छे से मिक्स करते जा रहे हैं। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, लो फ्लेम पे ही हम ये सारा काम कर रहे हैं। अच्छे से मिक्सिंग कर दीजिए मसाले की। तो थोड़ा लग रहा है मुझे मसाला कम है तो थोड़ा सा मसाला मैं और डाल दे रही हूँ। बाकी जो मसाला हमारा बच गया है उसको हम आगे ऐसी मिर्ची में भर के भी बना सकते हैं। तो मसाला बना के आप रख सकते हैं, वो आपका लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। यहाँ पे हम दो चम्मच वाइट विनेगर डाल दे रहे हैं। अगर आप विनेगर की जगह पे नींबू का रस डालेंगे तो आपका अचार और खट्टा बनेगा, बहुत बढ़िया बनेगा। और विनेगर डालने से क्या होता है कि आपका अचार ख़राब भी नहीं होगा। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों की हम खूब अच्छे से मिक्सिंग कर देंगे और ये आपका अचार बनके तैयार हो चुका है। तो मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से मिक्सिंग कर दीजिए। और इस अचार को अब हम तीन से चार दिन बाद खाएंगे। जब ये अचार तीन से चार चार दिन बाद आप खाएंगे ना, तब इसका स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। तो ये लीजिए, हमारा अचार बनके तैयार हो चुका है। गाजर, मूली, हरी मिर्च, अदरक और कच्चे पपीते का बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। और अचार को हमेशा बनाने के बाद कांच के जार में रखिए। और ये कांच का जार मैंने गर्म पानी से धोया था, उसके बाद इसका पानी पूरा मैंने सुखा दिया है। इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। धूप में मैंने इस जार को सुखाया है। तो जार भी आपका बिल्कुल मतलब सूखा हुआ होना चाहिए, उसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, जिससे कि आपका अचार ख़राब ना हो। तो यहाँ देखिए, मैंने कांच के जार में इसको भर के रख दिया है। अब पाँच दिन बाद मैं इस अचार को खाऊंगी। वैसे आप इसे तुरंत भी खा सकते हैं, लेकिन जो खट्टापन है ना, जो खटास है, वो तीन से चार दिन बाद ही आएगी। तो है ना ये अचार बनाने का तरीका बहुत ही आसान, दादी नानी के ज़माने से चला आ रहा है घर में बनाने का तरीका अचार का। तो इस रेसिपी को लुप्त मत होने दीजिए, ख़त्म मत होने दीजिए। इस ट्रेडिशनल रेसिपी को हमें ज़िंदा रखना है, तो हर घर में अचार बनना चाहिए। और अचार बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम फिर मिलेंगे इसी तरह की एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.